हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma आ गया हूँ सर्वे की सीरीज का अगला लेक्चर लेकर के, और ये हमारी सर्वे की सीरीज का आई होप लास्ट लेक्चर होगा। सर्वे फर्स्ट हम लोगों ने पूरा लगभग ख़त्म कर लिया है। अगर जो भी 20-22 लेक्चर हुए हैं, अगर आप उनको पूरी तरह से समझ के एक बार अपनी बुक को पलट लेते हैं तो आप फिर अपने एग्जाम में कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, सारा का सारा कुछ आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं आपको अब अगला टॉपिक आपको बता दूं इसके बारे में। अभी हम लोग ने प्लेन टेबल शुरू किया था। प्लेन टेबल का एक लेक्चर मैं पहले दे चुका हूँ, उसमें काफ़ी कुछ कवर कर लिया था और मेथड्स ऑफ प्लेन टेबलिंग मैं समझाने जा रहा था। ये मैं समझा चुका था कि प्लेन टेबल जो होता है उसमें जो फील्ड वर्क होता है और, और जो प्लॉटिंग होती है वो साथ साथ की जाती है प्लेन टेबल पे ही, फील्ड में ही। उसको बिना देखे यहाँ मत चले आइएगा, ये बहुत ही ज़रूरी है कि आप उसको पहले देख लें तब यहाँ पर आए, ठीक है। ठीक पहले वाला लेक्चर इसके देख लीजिएगा आप लोग। अब एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसमें चार मेथड होते हैं प्लेन टेबलिंग के। अब चारों मेथड के मैं नाम सुना दूं। रेडिएशन मेथड, इसको हिंदी में कहते हैं विकिरण विधि। दूसरा है इंटरसेक्शन, इसको प्रतिच्छेदन विधि। इसको ट्रेवर्जिंग को हम लोग कहते हैं चक्रमण विधि, और रिसेक्शन का मतलब होता है अंतरछेदन विधि। ये चार नाम हैं, चार फेमस मेथड्स हैं प्लेन टेबलिंग करने के। क्या क्या फेमस इसमें, क्यों इनको फेमस कहा मैंने, या क्या इनमें अलग है, चलिए बात करते हैं। जब कभी मान लीजिए एक फील्ड है, यहाँ पे ध्यान समझिएगा, बहुत सिंपल सा एक फील्ड है, ए यहाँ पे पॉइंट है स्टेशन ए, ठीक है, एक स्टेशन बी है यहाँ पे, यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी है और यहाँ पर ई है। पांच स्टेशन आपके हैं, ठीक है, पांच स्टेशन है। और इन पांचों स्टेशनों में आपको यही पूरा, जैसे आप इनको घेर के मैं दिखाऊं तो ये कुछ इस तरीके से है, ये आपकी बाउंड्री है, आपके फील्ड की कोई बाउंड्री है, ठीक है। अब बाउंड्री से सीधे सीधे ध्यान समझिएगा, बाउंड्री से सीधे सीधे हमको ऐसा है कि हमारी यहाँ पे अगर हम बीच में कहीं खड़े हो जा रहे हैं, मतलब ये बाउंड्री है, बाउंड्री के कहीं बीच में जब हम खड़े हो रहे हैं तो ऑलमोस्ट पॉइंट्स आर विजिबल, मतलब सारे के सारे जो बिंदु हैं, जो स्टेशन हैं, वो हमको यहीं खड़े होके अपने चारों तरफ दिखाई दे रहे हैं, मतलब विजिबल है और एक्सेसिबल है। एक्सेसिबल का मतलब होता है where we can reach easily, जहां हम लोग आसानी से पहुंच चुके हैं, the points are known as accessible point, और where we can not reach easily is called inaccessible point, जहां पर पहुंचा नहीं जा सकता उनको इनएक्सेसिबल कहते हैं, और जहां पहुंच सकते हैं उनको एक्सेसिबल पॉइंट कहते हैं, ठीक है। अब एक चीज देखिए यहाँ पे, अगर आप यहाँ पर इस जगह पर खड़े हो जाएं और अपने प्लेन टेबल को यहीं पर सेट कर दें, ऐसे प्लेन टेबल आपने अपना सेट कर लिया, ध्यान से देखिए प्लेन टेबल सेट हो गया, इसके नीचे ट्राइपॉड, ये प्लान में है सब, ये आपका फील्ड है, ये प्लेन टेबल आपने सेट कर लिया। अब प्लेन टेबल पर कोई ऐसे पॉइंट आपने उतार लिया डी, डी कैसे उतरेगा बताइए, नीचे प्लेन टेबल में वही you fork वाले मदद से, you fork क्या है पीछे जाके देखिएगा, यहाँ से एक स्टेशन पॉइंट आपने ओ ले लिया, चलिए ड्राइंग शीट पे आपने स्मॉल ओ बना दिया जो कि कैपिटल ए के, कैपिटल ओ के ऊपर था। अब ओ से सब जगह जा सकते हैं आप, तो आप बस कुछ मत करिए, ओ पर खड़े होकर के एलिडेट को ऐसे रखिए, एलिडेट को ऐसे रखिए ओ पर, और ओ पर रख के बी को ऐसे देखेंगे एलिडेट से आप, और देखते समय बी की तरफ एक लाइन ऐसे निकाल दीजिए, ठीक है, एक लाइन ऐसे डॉटेड निकाल दीजिए। इसी तरह एलिडेट से सी की तरफ देखते हुए भी एक लाइन निकाल दीजिए ऐसे एक अच्छा कहेंगे सर ये, ये कहाँ लाइन, लाइन यहीं तक रहेगी बंधु, ऐसे ही लाइन रहेगी, बस मैं डॉटेड दिखाया हूँ कि सी की तरफ जा रही है। फिर एक लाइन आप इधर ई की तरफ निकाल दीजिए, एक लाइन डी की तरफ निकाल दीजिए और एक लाइन आप इधर निकाल दीजिए। सारी लाइंस निकाल दी आपने, देखिए निकाल दिया। अब निकालने के बाद चेन या टेप लेके जाइए, ओ से ए की दूरी मापिए फील्ड में। जैसे हमने यहाँ पर खड़े होकर के हम चारों तरफ लाइन निकाल दिए, अब जहां से जहां ओ था मेरा, ओ से ए को मापें और ओ ए की दूरी लिए, उसको आर एफ से छोटा किए और यहीं ड्राइंग शीट पर माप करके यहाँ निशान लगा दिए। किसका निशान लगा दिए, यहीं पर, यहाँ पर देखिए निशान लगा दिए। किसका निशान लगाए यहाँ पे, कि यहीं पर हमारा स्मॉल ए होगा कागज पे। अरे ड्राइंग शीट पे छोटा किए, फिर बी की तरफ वाले का भी निशान लगा लिए। कैसे, अरे बी से दूरी मापे थे, उस दूरी को छोटा किए ड्राइंग शीट पे निशान, फिर सी पे निशान लगाएं, डी पे लगाएं, ई पर, और ये जो निशान लगाएं आप ना, उन निशान को आपस में ऐसे मिला दीजिए। देखिए ध्यान से जरा, देखिए आई स्मॉल लेटर में सारा नाम लिख दिए। कितने अच्छे से वो जो ड्राइंग बनी थी पूरी, जैसे जो आपका फील्ड में था वैसा ही ठीक आपके कागज पे उतर गया बहुत आसानी से। देखिए सेम वही शेप बन गया आपका। तो आपने इसमें क्या किया, देखिए अगर आपके पॉइंट्स, पॉइंट्स आर एक्सेसिबल, मतलब ओ से ए पर भी जा सकते थे, बी, तभी तो दूरी कैसे मापे, चेन लेके यहाँ से यहाँ गए तभी तो दूरी मापे दोनों के बीच की, तो ओ ए को मापे होंगे, फिर उसी लाइन पर छोटा करके ड्राइंग शीट पर निशान लगा दिए होंगे। तो एक्सेसिबल पॉइंट जब हो सकते हैं, जब एक्सेसिबल पॉइंट हो, दूसरा फील्ड जो है आपका वो स्मॉल हो, स्मॉल फील्ड हो अगर आपका, पॉइंट्स एक्सेसिबल हो, तो जो एक जगह पर खड़े होके रेडियली, रेडियली मतलब रेडिएशन की तरह, विकिरण की तरह आपने लाइन ऑफ साइट एक बार यहाँ निकाली, एक बार यहाँ निकाली, एक बार यहाँ निकाली, यहाँ यहाँ, चारों तरफ जो आपने अपनी लाइन ऑफ साइट को रेडियली निकाला, रेडियली मतलब अरीय दिशा में, तो this method is known as radiation method. आपको समझ में आया कि रेडिएशन मेथड का यूज करके आपने अपना प्लान बना दिया। इस प्लान में आप अपना, अपना जो भी ऑफसेट वगैरह है उसको माप के दिखा सकते हैं, नक्शा आपका धीरे धीरे क्या होगा, बन जाएगा। तो नक्शा यही आपका, देखिए आप देखते देखते, ऐसा नहीं था कि माप के ले गए फील्ड में फिर बनाए, यहीं खड़े खड़े आपका पूरा ड्राइंग क्या हुआ, बन गया। तो ये मेथड जिसमें पॉइंट्स एक्सेसिबल हो और स्मॉल फील्ड में अपनाना हो तो रेडिएशन मेथड ठीक रहता है। इस मेथड में फील्ड के ठीक बीचों बीच में प्लेन टेबल को स्थापित करके रेडियली कई विकिरण यानी रेडियली कई लाइंस आपस निकाली जाती हैं, उनके बीच की दूरी को टेप या चेन से माप करके निशान बना करके पॉइंट्स को सीट पर उतार लिया जाता है, उसके बाद उनको आपस में मिला करके हम लोग मैप तैयार कर लेते हैं। तो इसी तरह लिखना पड़ेगा आपको। अगर बोल दिया एग्जाम में कि प्लेन टेबल की कौन-कौन सी विधियाँ हैं समझाइए। अब ये क्वेश्चन के अलावा ये भी पूछ सकता है कि बताइए ओरिएंटेशन यानी दिक स्थापन की कौन-कौन सी विधियाँ हैं। तो दिक स्थापन की दो विधियाँ मैंने पिछले लेक्चर में समझाया ना, कौन-कौन सी विधियाँ हैं, एक बाई बैक साइटिंग, एक बाई ट्रफ कंपास। अब उसको कैसे लिखना है, उसको जो मैंने समझाया है उसको अपने से लिख के प्रैक्टिस करिए कि कैसे करना है, वो सब ईजी चीजें हैं, आप सुन चुके हैं तो लिखने की आदत डालिए अपनी भाषा में, ठीक है। तो रेडिएशन मेथड क्या हुआ समझ में आया? अगर अच्छा ही बताइए, रेडिएशन मेथड अगर आप ए पर बी पर सी पर दूरी नहीं माप पाते तो पॉसिबल होता? भले आप देख लिए लेकिन देख के चलिए यहाँ निकाल, लेकिन जब उनके बीच की दूरी नहीं पता रहेगी तो क्या रेडिएशन मेथड हो पाएगा? ध्यान से समझिए क्या हुआ। आप यहाँ बीच में खड़े हो गए, ए की तरफ लाइन निकाला सीट पर, सीट पर लाइन निकली बी सी डी, तो ए पर सीट पर कहाँ पर वो ए होगा? सीट पर आपने लाइन खींची तो ए कहाँ होगा? अगर ओ से ए की दूरी मापे होते तब तो निशान लगा लेते, लेकिन जब ए पर नहीं पहुँच पाएँगे, बी पर नहीं पहुँच पाएँगे, सी पर नहीं पहुँच पाएँगे या किसी पर भी नहीं पहुँच पाएँगे, तब क्या ये मेथड चलेगा? तो ये मेथड नहीं चल पाएगा। तब के लिए नक्शा बनाने के लिए हम लोग थोड़ा ये मेथड, लेकिन इस मेथड में एक चीज है, कोई दो स्टेशन ऐसे होने चाहिए जिस पर पहुँचा जा सके। कोई दो स्टेशन, चाहे ईडी हो चाहे एई हो, कोई भी एक दो स्टेशन ऐसे हो जिन पर पहुँचा जा सकता हो, बस इतने से काम हो जाएगा। तब कैसे होगा जरा देखिएगा कैसे होगा काम, ध्यान से समझिए चीजों को। सपोज करिए यही आपका फिर से फील्ड है, ए बी सी डी ई, सारे आपको मिल गए सारे, ठीक है, ई, ये सारे पॉइंट्स मिल गए आपको। अब ये बताइए अगर आपको पॉसिबल नहीं है लेकिन ईडी के बीच में पॉसिबल है आना जाना, ईडी के बीच में आना जाना पॉसिबल है, ई और डी के बीच में आना जाना पॉसिबल है, तो आप क्या करेंगे बताइए? आप कुछ नहीं करेंगे, बस एक काम करिए, प्लेन टेबल, यहाँ पर एक खास बात होती है कि सारे पॉइंट्स पर पहुँचना पॉसिबल नहीं, तो कुछ नहीं, इसमें ट्रायंगल का नियम लगाइए। जैसे प्लेन टेबल को यहाँ ऐसे सेट कर लीजिए ई पर, ठीक है, ऐसे सेट कर लिए ई पर, ई से यहाँ पर ई को उतार लीजिए, ई को उतार लेंगे, आसान है। ई से डी की तरफ देखिए, डी की तरफ एक लाइन खींच लीजिए, तो ये लाइन आपने डी की तरफ, चलिए ये नहीं था, आपने डी की तरफ देखते हुए ये लाइन खींच लिया ऐसे, ठीक है। अब बताइए कहाँ तक ये लाइन खींचेंगे, तो ईडी के बीच में आना जाना पॉसिबल है ना, किसी दो के बीच में हो और दो चार दस हो ना हो कोई दिक्कत नहीं, दो के बीच में हो, तो आप क्या करेंगे, ई से डी की तरफ देखा, ये निशान को बनाया, अब ईडी के बीच की दूरी माप ली टेबल से, और उसके बाद यहाँ पर निशान लगा दिया स्मॉल डी, यहाँ पर आपने लिख दिया, ठीक है, स्मॉल डी बना दिया आपने। अब दिखाई नहीं दे रहा होगा वीडियो को बंधु, हमेशा 360p पर देखिए, आप 360p पर देखिए तब तो वीडियो समझ में आएगी, और नहीं तो फिर दिक्कत होगा। ये टेक्निकल मैथ नहीं है कि मैं बड़ा बड़ा लिख दूं, कितना लिखूँगा समझ में नहीं आएगा आपको, तो ज्यादा लिखना है इसलिए आप ध्यान समझिए। यहाँ पर हमने बना दिया, यहाँ पे डी, बस कुछ मत करिए, ए की तरफ एक लाइन ऐसे देखिए, ई से ऐसे देखते हुए, ई से ऐसे देखे ए की तरफ, ई से एक लाइन ऐसे, ई से एक लाइन ए की तरफ ऐसे निकाल दीजिए, निकाल दिया। ई से देखिए एक लाइन ए की तरफ निकला। फिर इसी तरह बी को देखते एलिडेट से चाक डस्टर लेके मत बैठ जाइएगा, एलिडेट रहेगा ई से देखते हुए ए की तरफ। ऐसे बी से देखेंगे तो बी की तरफ एक लाइन ऐसे निकालेंगे, बी की तरफ आप निकाल दिया। इसी तरह आप सी की तरफ एक लाइन निकालेंगे, निकाल दिया। अच्छा ये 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 लाइनें तो बन गई, इतना क्लियर है कि ये लाइनें देखिए ऐसे निकली हैं, तीनों तीनों लाइनें ऐसे निकली हैं ना। अब इतना क्लियर है कि इसी पर कहीं ए होगा, इसी पर कहीं बी होगा और इसी पर कहीं सी होगा। क्लियर है? कुछ मत करिए, अब चुपचाप यहाँ वाला जो स्टेशन ये था ना डी, ये वाला डी जो स्टेशन था, इस डी को ले जाके इस डी पर रखिए, तब स्थिति देखिए कैसे बनेगी। तब स्थिति देखिए ये बनेगी। ओरिएंटेशन में जैसे ही है वैसे ही रखूंगा मैं, रखूंगा तो देखिए कुछ स्थिति ऐसे बनेगी, ऐसे स्थिति बनेगी। यहाँ डी रहेगा। अच्छा ये लाइन तो आप खींच चुके थे ई से, ऐसे ई तो खींच चुके थे आप, ध्यान से देखिए ई को आप खींच चुके थे, ई यहाँ था, और ई से आपने कुछ लाइनें भी खींची थी। कैसे खींची थी ध्यान दीजिएगा जरा, ऐसे आपने खींची थी कुछ लाइनें, ए यहाँ पे बी खींचा था और यहाँ पे सी खींचा था। ये लाइनें आप खींच, इसको उठा के बस वहां ले गए। देखिए इस जगह से देखिए सब बना हुआ है उसी तरह उठा के यहाँ ले गए। अब ये नहीं पता है कि कहाँ है कौन। जैसे ई से ए की तरफ देखते हुए एक लाइन निकाले थे बी, और वो लाइनें तो सीट पर रहेंगे, उठा के ले जाएंगे तो बस कुछ नहीं। अब अभी ई से सबको देखे थे ना, अब डी से देखिए, डी से जब ए को देखेंगे तो देखिए आप कैसे देखेंगे, यही देखेंगे, जहां दोनों कट गई वहीं पर ए होगा। देखिए पहले से एक खींचा हुआ है एक आपने, अब देखिए बी वाले से जरा देखिए डी को कटा, ये बी होगा। देखिए बी से आता हुआ डी कटा, ये बी होगा। और फिर यहीं सी को भी देख लीजिए कटा, ये होगा सी। अब इनको जब आपस में मिलाएंगे ना, जहां जहां ये कटे हैं देखिए, तो ये देखिए शेप जो बनाएगा वो बिल्कुल ऐसा ही बनाएगा जैसे। अब इसमें कहेंगे सर क्या हुआ, हुआ कुछ नहीं। बताइए, अगर ये देखिए ध्यान से, ई डी ए एक त्रिभुज होता, ध्यान समझिएगा, ई डी ए एक त्रिभुज होता तो ई डी और देखिए अगर त्रिभुज का एक भुजा पता हो तो एक आर कैसे लगाएँगे, एक आर कैसे लगाएँगे, तो ये त्रिभुज बनेगा कि नहीं बनेगा। फिर इसी तरह बी वाला बनेगा कि नहीं बनेगा, इसी तरह सी वाला बन, इसी तरह बस ईडी को देखिए हमने फिक्स किया है ई से, इसके लिए आपने क्या किया था, ई से एक लाइन इधर निकाला था और फिर डी से एक लाइन इधर, दोनों एक जगह क्या हुआ, काटा, वही पॉइंट क्या होगा, ए होगा। बस देखिए ई से ये निकला था, अब डी यहीं से मत उठा दीजिएगा, डी एक्चुअली डी को ले जाइए, डी से इधर की तरफ देखिए जहां जहां कटेगा, देखिए ई वाली लाइन गई थी, डी वाली, जहां दोनों कटी वहीं पर ये होगा। फिर ई से बी की तरफ इधर गया था, ये बी की तरफ, दोनों कटा यहीं होगा। मतलब देखिए ये एक ट्रायंगल बना, ये देखिए ये बड़ा दूसरा ट्रायंगल और ये तीसरा ट्रायंगल। अब बताइए ए बी सी पर गए बिना ही ए बी सी आ गए कि नहीं आ गए ड्राइंग शीट पे, मतलब इंटरसेक्ट कराया गया कि नहीं लाइनों को। लाइन जो ईडी थी उससे एक लाइन इधर दूसरी लाइन इधर ले गया, दोनों को आपस में क्या करा दिया गया, इंटरसेक्ट करा दिया गया। This is why this method is known as intersection method. ये इंटरसेक्शन क्यों कहा गया, क्योंकि देखिए ई और डी से ले जाने वाली लाइंस को आपस में क्या कराया गया है, इंटरसेक्ट कराया गया है, इसलिए इस मेथड को हम लोग इंटरसेक्शन मेथड कहते हैं। अब आगे देखिए जरा, अगला मेथड क्या है, ट्रेवर्जिंग। ट्रेवर्जिंग सिंपल, जो अभी तक हम बता रहे थे कि आपको, आपको एक जगह से दूसरे जगह पर जाना है, तो आप सीधे कुछ मत करिए, ए से बी की तरफ देख लीजिए, ए से ये बी था, बी की तरफ देखे, चलिए आपने यहाँ पर निशान लगा लिया, ये बी बन गया, ये ए था आपने बी बना लिया। आप सीधे बी को यहाँ ले, अब ड्राइंग यहाँ पे आपने एक लाइन खींच लिया, इनके बीच की दूरी माप ली, बी पर चले गए। आप ड्राइंग को जब यहाँ ले जाएंगे बोर्ड को, जब बोर्ड को यहाँ ले जाएंगे तो स्थिति क्या रहेगी, ए रहेगा बी रहेगा, ए बी रहेगा। अब यहीं से आप सी अगर इधर है तो सी को देखिए, फिर सी को यहाँ बना लीजिए, फिर डी पर इसको ले जाइए, फिर डी की तरफ देखिए। तो मतलब एक ट्रेवर्जिंग आप कंप्लीट कर रहे हैं। देखिए एक में तो बीच में खड़े होकर चारों तरफ देख लिए थे, एक में केवल इन दोनों जगहों से बाकी जगहों का बना लिए थे। अब तीसरा है कि एक एक पॉइंट पर बारी बारी से जाते रहिए और एक एक जगह का बनाते रहिए। जैसे ए से बी बना लिया, फिर बी को लेकर यहाँ सी बना लिया, फिर सी को यहाँ रखेंगे डी बना लिया, ये चीजें आप करते रहिए। तो ट्रेवर्जिंग क्या है, जो सिंपल ट्रेवर्ज बनाते हम लोग चले जा रहे हैं उसी को कहते हैं ट्रेवर्जिंग। एक एक लाइन का अलग अलग बनाते जाना। तो ट्रेवर्जिंग आपको समझ में आ गया, जो शुरू से बताते आ रहा हूँ, सिंपल प्रोसेस है ट्रेवर्जिंग। अब ये चौथा वाला जो है ना, उसको कहते हैं हम लोग रिसेक्शन मेथड। अब रिसेक्शन मेथड क्या है, एक चीज जान लीजिए, रिसेक्शन का मतलब क्या होता है। एक होता है इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है? इंटरसेक्ट कराना, जो लाइन आपस में गई ऐसे आगे जाके इंटरसेक्ट की, जैसे अभी दोनों गई थी तो इंटरसेक्ट की थी। अगर लाइन आ रही हो तो आने वाली लाइंस को आपस में मिलाने को कहते हैं हम लोग रीसेक्ट कराना। रीसेक्ट का मतलब इसका मदद तब लिया जाता है जब फील्ड में पहले से कुछ लाइनें बनी हुई हों और उनको पीछे ले आके मिलाया जाए। जैसे अगर स्टेशन ए है यहाँ पे, ये बी है, ये सी है, और आपका कोई प्लेन टेबल जो है यहाँ पर बना हुआ है ऐसे प्लेन टेबल, और इस पर ए बी सी की स्थिति पहले से बनी हुई है, ए बी और सी की स्थिति इसमें पहले से बनी हुई है, ये पहले से बनी हुई स्थिति है और आपको डी बनाना है। तो एक चीज जान लीजिए, आपको फिर जैसे मान लीजिए ए है, बी है, सी है, तो हमेशा एक चीज को ध्यान रखिएगा, एकदम विश्वास ध्यान में रखिएगा कि जब ए बी सी ऐसे हमारे सामने ड्राइंग बोर्ड है, उस पर ए बी सी बने हुए हैं और वो ए बी सी फील्ड में हमारे आगे हैं, तो एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर हम चाहें कि हमारा स्टेशन डी कहाँ होगा, जैसे ये नक्शा इनकम्प्लीट है कि नहीं कागज पे, एक स्टेशन जहां पे हम अभी प्लेन टेबल को रखे हैं ना, उसी स्टेशन को हम लोग डी कहते हैं, डी या डी या जो भी स्टेशन हो, स्टेशन डी यहीं पर है। अब हम डी यहाँ भी बना सकते हैं कि चलिए यहाँ बना दें, लेकिन लग नहीं रहा है कि ये सही है। आप बोर्ड पे देख रहे हैं, आपको देखिए सर्वे बड़ा ही प्रैक्टिकल खेल है। इसको समझने के लिए एक चीज जान लीजिए, प्लेन टेबल को समझने के लिए कोई भी सर्वे का पार्ट आपको फील्ड में इमेजिन करना पड़ेगा कि क्या उतने दूर दूर जो पॉइंट्स हैं उनको हम प्लेन टेबल यहाँ रखें तो ऐसे कहाँ ढूंढें, कहीं भी मिलाएंगे तो मिल जाएगा। तो कुछ मत करिए, आप सिंपल सिंपल एक चीज समझिए कि अगर ए बना हुआ है पहले से और बी सी बने हुए हैं, तो ए को इधर की तरफ ए से रखिए, एलिडेट से रखिए, और इस ए को इससे ले आते हुए ऐसे पीछे बढ़ाइए, फिर इस बी को इधर ले आते हुए ऐसे इस बी को ले जाके इधर पीछे बढ़ाइए, और इस सी को ले आते हुए इस सी से ऐसे पीछे बढ़ाइए। तीनों एक ही जगह पर कटेंगी, तो जब जहां पे तीनों लाइन एक ही जगह पर कटती हैं वही पॉइंट आपका क्या हो जाता है, डी। और जब इनको ऐसे मिलाएंगे ना तो यही आपका बनता है क्या, पूरा जैसा देखिए फील्ड में आकृति बन रही है ना ए बी सी डी की, वैसी आपको कागज पर मिल जाएगी। लेकिन एक चीज का बंधु विशेष ध्यान रहे, अगर ये प्लेन टेबल आप ए बी सी में जहां जैसे रख, अभी तो देखिए कितना सही हुआ, लाइन को पीछे ले आके रिसेक्ट करा दिए, तो रिसेक्शन कितना इजी था। इंटरसेक्शन में दो लाइनों को आगे जाके इंटरसेक्ट कराया जाता है, रिसेक्शन में पीछे बढ़ा करके, जैसे ए से देखें पीछे ले आए, बी से बी देखें पीछे ले आए, सी से पीछे ले आए, और तीनों जहां कटी वहीं पर डी होगा। तो रिसेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जेई में बार बार एक क्वेश्चन पूछता, मैं अभी आपको बता रहा हूं, ध्यान समझिएगा इस चीज को। अगर इन सबको पीछे ले आने पे आराम से बन जा रहा है तब तो कोई दिक्कत है ही नहीं है। तो एक चीज जान लीजिए, कई बार नक्शों में आधा नक्शा बना होता है, जिस पॉइंट को बनाना होता है नक्शे पर, जैसे डी को, उसी पॉइंट पर प्लेन टेबल रख देते हैं। तो इसके लिए हमको रीसेट कराना पड़ता है। रिसेक्शन में एक ही प्रॉब्लम है, क्या? देखिए इनमें प्रॉब्लम ये होती है कि अगर प्लेन टेबल हल्का सा भी ऐसे टेढ़ा रखा गया ना ऐसे, तो जो ए था वो यहाँ होगा, बी यहाँ होगा और सी यहाँ होगा, और ये ऐसे टेढ़ा थोड़ा सा रखा गया है, ठीक है। अब टेढ़ा का मतलब आप हल्का फुल्का हिल सकता है कि नहीं? कहेंगे सर हम ओरिएंटेशन कर लेंगे। ओरिएंटेशन देखिए कैसे करेंगे आप इसका, क्या कोई लाइन ऐसी है बैक साइड लेने के लिए? अगर इधर से ए से कोई डी की तरफ गई रहती तो आप पूरा बैक साइटिंग लेके उसको देखिए, कोई ना कोई, अगर हम ए से बी देखे हैं तो बी पर जाएँगे तो ए को वापस देखेंगे, ओरिएंटेशन हो जाएगा। लेकिन क्या कोई लाइन ए से डी या बी से डी या सी से डी गई है? तो देखेंगे गई ही नहीं है, तो इस पर बाई बैक साइटिंग नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर ट्रफ कंपास वाला हिसाब किताब भरोसेमंद है तो आप इसको ट्रफ कंपास से पहले सीधा कराइए, फिर क्योंकि ऐसे रीसेट कराएँगे देखिए क्या होगा, इस तरह से जैसे अभी है ना टेढ़ा, वैसे अगर आपने रीसेट कराया तब दिक्कत क्या होगी आप देखिएगा जरा यहाँ पे। तब इस प्रॉब्लम को मैं आपको बता दूँ, ये ऐसे जाएगा, देखिए देखिए एक ही जगह पर नहीं कटेगा, कहाँ यहाँ नहीं कटेगा, तीनों एक ही जगह ना कट के बीच में एक त्रिभुज बना देगा इस टाइप से। एक चीज जान लीजिए, जब तीनों लाइनें एक दूसरे से मिलेंगी नहीं, देखिए अच्छा ध्यान से रखिएगा, अगर प्लेन टेबल को हम सीधा करें तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, सीधा करेंगे तो देखिए ये ऐसे सीधा होगा तो बी ऊपर जाएगा, ये बी ऐसे हटेगा उधर, तो लाइन ए और पास आएगी, ए वाला उधर, सी वाला नीचे, सब सही होके एक पॉइंट के रूप में हो जाएँगे। बस इतना जान लीजिएगा कि जब प्लेन टेबल ओरिएंटेशन में रहे तब रिसेक्शन करना कोई बड़ी खेल नहीं है, लेकिन अगर प्लेन टेबल ओरिएंटेशन में नहीं है तो हम इसको ओरिएंटेशन में कैसे लाएँ, यही मेन प्रॉब्लम है। तो एक चीज जान लीजिए कि अगर कोई बैक साइड के लिए लाइन उपलब्ध नहीं है तो उसके लिए हम ओरिएंटेशन में किसी अलग मेथड से लाते हैं, और जब रिसेक्शन कराना हो, हमारे पास ओरिएंटेशन के लिए ट्रफ कंपास की सुविधा ना हो, यानी लोकल अट्रैक्शन वगैरह की प्रॉब्लम हो, और बैक साइड लेने की भी सुविधा ना हो, तब हम लोग लगाते हैं नियम थ्री पॉइंट प्रॉब्लम का, थ्री पॉइंट प्रॉब्लम का, और दूसरा हम लोग नियम लगाते हैं टू पॉइंट प्रॉब्लम का, ठीक है, टू पॉइंट प्रॉब्लम का। अब एक चीज और जान लीजिए, थ्री पॉइंट प्रॉब्लम और टू पॉइंट प्रॉब्लम क्या होता है, बस एक चीज जान लीजिए, थ्री पॉइंट प्रॉब्लम में इन तीन बिंदुओं की मदद से, इन तीन बिंदुओं की मदद से प्लेन टेबल को ओरिएंट कर लिया जाता है तो इसको कहते हैं थ्री पॉइंट प्रॉब्लम। और अगर कहीं तीन की जगह केवल दो ही बिंदु होते तो केवल उन्हीं दोनों की मदद से हम लोग इसको ओरिएंटेशन में ले आते, तो इसको कहते हैं टू पॉइंट प्रॉब्लम। एक चीज जान लीजिए, टू पॉइंट और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम किस लिए किया जाता है? ओरिएंटेशन में लाने के लिए कि रिसेक्शन कराने के लिए? तो आपकी किताब में हमेशा दिया है रिसेक्शन की दो विधियां हैं, टू पॉइंट और थ्री पॉइंट, गलत लिखा है। ये जो टू पॉइंट और थ्री पॉइंट रिसेक्शन की विधियां नहीं है, ये ओरिएंटेशन की विधियां हैं, क्योंकि एक बार ओरिएंटेशन हो गया तो फिर रिसेक्शन कराने में कोई दिक्कत नहीं है। तो हमेशा एक चीज का ध्यान रखिएगा, इनको सीधा करना, प्लेन टेबल को ऐसा सीधा करना, और किसकी मदद से करेंगे? इन्हीं तीनों का मदद लेके करेंगे। कैसे करेंगे? तो एक चीज जान लीजिए, आपके सिलेबस में इस बार लिखा है कि केवल थ्री पॉइंट और टू पॉइंट का कॉन्सेप्ट बता दीजिए, इसके बारे में आपको जानना नहीं है पूरा, ठीक है। सिलेबस इस बार चेक करिएगा, लिखा होगा two point problem, three point problem, और लिखा होगा कॉन्सेप्ट ओनली, ब्रैकेट में लिखा है कॉन्सेप्ट ओनली। तो आपको टू पॉइंट और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम का ज्यादा डिटेल अध्ययन नहीं करना है, बस आपको जान लेना है कि टू पॉइंट प्रॉब्लम क्या है। जब किसी तीन बिंदु की मदद से प्लेन टेबल को ओरिएंटेशन में लाया जाता है तो उसको थ्री पॉइंट प्रॉब्लम यानी त्रिबिंदु समस्या, और जब केवल दो बिंदुओं की मदद से ओरिएंटेशन में लाया जाता है तो उसको टू पॉइंट प्रॉब्लम या दो बिंदु समस्या कहते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया कि थ्री पॉइंट और टू पॉइंट प्रॉब्लम जो होती हैं वो किस लिए होती हैं। These are for orientation and not for resectioning. Resectioning is an easy process. If orientation is being done, resectioning is very much easier. एक चीज जान लीजिए, बस एक बार अगर ओरिएंटेशन हो जाए तो आपका रिसेक्शनिंग में प्रॉब्लम नहीं है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि three point problem, two point problem क्या है, ये आपको क्या क्या समझ में आएगा। बहुत टेढ़ी खीर है ये, इतना आसान नहीं है। अभी तक सिलेबस में था, हटा दिया है, शुक्र बनाइए आप इसको सिलेबस से हटा दिया है। अच्छा किया इसलिए हटा दिया क्योंकि ये प्रैक्टिकल है, बोर्ड पे मैं आपको समझा भी नहीं पाता, बहुत ही इसमें कुछ चीजें मैं समझाता जरूर, लेकिन ये बहुत ही प्रैक्टिकल बात है, जितना करके सीखा जा सकता है उतना बोर्ड पे नहीं सीखा जा सकता। लेकिन अगर सिलेबस में होता तो Ashwini Sharma आपको समझा ले जाते हैं। ऐसा नहीं कि हमने आपको एक एक इंस्ट्रूमेंट समझा दिया तो ये नहीं समझा पाते, लेकिन इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। आपके एग्जाम में लिखा है केवल इसका कॉन्सेप्ट जाने के लिए। तो आज अगर इसकी जरूरत मुझे समझ में आई या लगा तो मैं आगे लेक्चर लाऊंगा, अन्यथा सर्वे फर्स्ट का लेक्चर आज यहीं पर समाप्त होता है। सारा टॉपिक अगर आप सर्वे से शुरू से अंत तक सारे लेक्चर कंप्लीट करिएगा। प्लेन टेबल में एक सिंपल सा लेक्चर, दो लेक्चर का प्लेन टेबल था, और भी इसमें बातें हैं लेकिन वो आपके काम की नहीं है, ठीक है। जेई वालों के लिए बहुत सारी चीजें इसमें बची हुई हैं। कभी आगे क्लास में ये मत सोचिएगा कि बस इतना ही है Civil Engineering, मैं आपको आपकी एग्जाम तक बता रहा हूँ, आगे बहुत सारी चीज़ें हैं। कभी मुझसे मुलाकात हुई अगर आगे तो मैं पिटारा खोलूंगा तब दिखाऊंगा आपको कि क्या-क्या चीज़ें हैं। ये सर्वे 60 क्लास लगता है कम से कम, तब खत्म होता है, 60 से 70 क्लास। आपको 22 से 30 क्लास, 22 से 23 क्लास में खत्म हुआ है, तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि आपके में बहुत कम है। आगे पढ़ेंगे Btech में और गेट में तो बहुत ज़्यादा आपको मिलेगा। तो अभी के लिए बस इतना ही टॉपिक है। तब तक आपके लिए मेरा एग्जाम के लिए आपके बहुत बहुत मैं आपको पहले से आपको ये कामना करता हूँ कि आपका एग्जाम अच्छा जाए डिप्लोमा का, और मेरे लिए इतना ही आपका मोटिवेशन अच्छा रहेगा कि वीडियोज को और लोगों तक पहुंचाइए, आप अपने दोस्तों को पहुंचाइए। और इस सर्वे के टॉपिक का मैं यहीं अंत करता हूं। अब बाकी आपका जो सब्जेक्ट है उसका वन बाई वन लेक्चर मैं लेके आता रहूंगा। तब तक के लिए मिलते हैं, नेक्स्ट लेक्चर का इंतजार करिए, नेक्स्ट सब्जेक्ट का, नेक्स्ट सेमेस्टर का। धन्यवाद।